Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ICMR vector control research centre की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके वेरियस पोस्ट के लिए जारी की गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और जो ये वैकेंसी नोटिफिकेशन है इससे रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहाँ से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करेंगे। सबसे पहले आपको रजिस्टर करना है तो रजिस्टर टैब पर क्लिक कीजिए। आपकी मेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर, आपका नाम और आपकी नेशनलिटी यहाँ पर आपको फिल करना है। इस कैप्चा कोड को एंटर करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आप दिए गए रजिस्टर टैब पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स एक एक्टिवेशन लिंक आपकी मेल आईडी पर जाता है, जहां से आपको आपकी मेल आईडी को वेरीफाई करना होगा। मेल आईडी वेरीफाई करने के बाद फ्रेंड्स आपको देखिए रजिस्टर जो मोबाइल नंबर है और ये जो कैप्चा कोड है ये डालकर जनरेट ओटीपी करनी है। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ओटीपी एंटर करने के बाद आपको देखिए एक पासवर्ड बनाना है और ये ध्यान रखिएगा पासवर्ड आप ऐसा बनाइएगा जिसमें जो भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, जैसे स्पेशल कैरेक्टर आपके उस पासवर्ड में होने चाहिए, अपर केस होने चाहिए मतलब कैपिटल लेटर्स, स्मॉल लेटर्स होने चाहिए और नंबर्स आपके उस पासवर्ड में होने चाहिए। तो ये सब डिटेल्स आपकी अगर उस पासवर्ड में आपको कंबाइन करनी है, पासवर्ड को यहाँ से जनरेट करके ही आप यहाँ से जो है इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से दिए गए लॉगिन सेक्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपकी रजिस्टर मेल आईडी और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा वो डालने के बाद और आप इस कैप्चा कोड को डालने के बाद यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाता है। सबसे पहले अवेलेबल पोस्ट पर आप जाइए। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको फ्रेंड्स देखिए जो वैकेंसीज हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। इसी तरह से फ्रेंड्स आप इनमें से जिस भी यहाँ पर जो है पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं आप उसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप मल्टीपल पोस्ट के लिए भी आवेदन करना चाहें तो उसके लिए भी आप आवेदन कर सकते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शंस हैं, आप इनमें से जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें उसके सामने दिए गए अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक आप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर इस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए क्वालिफिकेशन वगैरह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। उसके बाद ही आप यहाँ से डाटा को प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद फ्रेंड्स आपका कोई भी अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर आप यहां पर दे सकते हैं। इसके बाद आपको आपका जो नाम है फुल नेम वो आपको यहां पर प्रोवाइड करना होगा। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको मदर नेम देना है, आपका फादर नेम आपको प्रोवाइड करना है, डीओबी क्या है मीन्स डेट ऑफ बर्थ, तो वो आपको यहाँ पर देनी होगी। तो मैं सिर्फ सैंपल के तौर पर यहाँ पर डाटा एंटर कर रहा हूँ, जितनी भी डाटा यहाँ पर मैं एंटर करूँगा ये सिर्फ डेमो के तौर पर है, आपकी एक्चुअल जानकारी आपको देनी होगी। ऐसे ही आपका जो स्टेट है वो आपको देना है। एक्स सर्विसमैन है तो यस या नो कर सकते हैं, पीएच कैंडिडेट है तो यस या नो कर सकते हैं, एससी, ट्राइब या ओबीसी या ईडब्ल्यूएस के मेंबर हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। आपकी कैटेगरी आप सेलेक्ट कर सकते हैं और कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं। नहीं बिलोंग करते हैं इन कैटेगरी से तो आप सिंपली नो कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं और ये जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। साइज आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद ही डाटा को आप सेव एंड प्रोसीड यहाँ से करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका एड्रेस सेक्शन। तो फ्रेंड्स जो भी आपका पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आपको यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो एड्रेस है उसमें आपको यहाँ पर कहा गया है कि जो एड्रेस है उसकी जो लाइन है वो कम से कम 10 कैरेक्टर की आपकी होनी चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो आपका पूरा एड्रेस है वो आप मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर आपका स्टेट, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका फ्रेंड्स सिटी नेम क्या है, आपका पिन कोड क्या है, ये बेसिक जानकारी है आपके एड्रेस की जो कि आपको देनी होगी। और ये आपका प्रेजेंट एड्रेस है। अब प्रेजेंट और परमानेंट सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद आप सेव एंड प्रोसीड यहाँ से कर देंगे। सेव एंड प्रोसीड करने के बाद अब आपकी क्वालिफिकेशन है तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर आपको टेंथ की जानकारी देनी है, स्ट्रीम सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको बोर्ड का नाम देना है, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, परसेंटेज कितनी है वो जानकारी आप यहाँ प्रोवाइड करेंगे। क्लास ऑब्टेन क्या है वो आपको यहाँ पर not applicable का ऑप्शन मिलेगा। और उसके बाद आपको आपका क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर देखिए क्वालिफिकेशन ऐड होने के बाद अब आपको देखिए यहाँ पर और क्वालिफिकेशन एंटर करनी है। जैसे आप ट्वेल्थ पास आउट हैं तो आप ट्वेल्थ में स्ट्रीम सेलेक्ट करेंगे, बोर्ड का नाम, ईयर ऑफ पासिंग, परसेंटेज आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। इस पोस्ट के लिए देखिए फ्रेंड्स जो भी मैंडेटरी है, जैसे बारहवीं मैंडेटरी है, साथ में डिप्लोमा आपका मैंडेटरी है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग ही जानकारी यहाँ पर देनी होगी। तो आपको फ्रेंड्स बोर्ड का नाम आपको देना है, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना है। इसके बाद सेम आपको यहाँ पर परसेंटेज मेंशन करना है, क्लास ऑप्टेन आपको देना है और उसके बाद फ्रेंड्स इस क्वालिफिकेशन को अपलोड कर देना है। ऐसे ही आपके पास कोई डिप्लोमा है या डिग्री है, जो भी उस पोस्ट के लिए मैंडेटरी है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको स्ट्रीम वगैरह सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सेम आपका जो सेक्शन है उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर एंट्री करनी होगी। परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या है ये आपको देना है, क्लास या डिवीजन कौन सा है और सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो ऐड करने के बाद ही आप यहाँ से डाटा को सेव एंड प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद आता है आपका एक्सपीरियंस सेक्शन। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं है तो डायरेक्टली आप यहाँ से स्किप कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके अदर डिटेल्स का। जैसे आप गवर्नमेंट में एम्प्लॉयड है या नहीं है, ICMR प्रोजेक्ट में आप यहाँ पर जो है आप यहाँ पर एम्प्लॉयड है या नहीं है, एज में छूट चाहिए नहीं चाहिए, इसके अलावा एडिशनल वेंटेज आपको चाहिए नहीं चाहिए, वो आपको जानकारी प्रोवाइड करनी है। कोई अदर इन्फॉर्मेशन है तो वो आप दे सकते हैं और उसके बाद सेव एंड प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आएगा इंस्टीट्यूट प्रेफरेंस, तो यहाँ पर फ्रेंड्स VCRC आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद सेव एंड प्रोसीड कर देना है। इसके बाद एग्जाम सिटी है, तो एग्जाम सिटी फ्रेंड्स दो ही आपको मिलेंगी, पौंडीचेरी और चेन्नई। तो आपके अकॉर्डिंग आपको प्रेफरेंस यहाँ पर देना होगा और उसके बाद सेव एंड प्रोसीड आप कर देंगे। इसके बाद है प्रीव्यू सेक्शन। प्रीव्यू सेक्शन को यहाँ पर ध्यान से चेक करके आप इसे डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देंगे इस एप्लीकेशन फॉर्म को। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अब आपको आपका जो एग्जाम फीस है वो पे करना है। जो फीस आपकी लगेगी वो आपको यहाँ शो करेगी। आप क्यू पे पर जाएंगे और पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस हैं, आप चाहें तो यूपीआई यूज़ करें, नेट बैंकिंग यूज़ करें, कार्ड यूज़ करें और उसके बाद आप कंटिन्यू पेमेंट यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपका जो कार्ड है वो आप सेलेक्ट करेंगे, कार्ड डिटेल्स को फिल करेंगे और उसके बाद पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। आपका पेमेंट जैसे ही वेरीफाई हो जाएगा आप अपना फाइनल प्रिंट आउट सेव करके अपने पास रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप ICMR VCRC का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Last thanks for watching.